Hello friends, welcome to my channel Chhavi design hub. आज मैं एक पायदान बनाने वाली हूँ जिसे बनाना बहुत ही इजी है और इसे मैंने अपने घर में रखे हुए कपड़ों से बनाया है। एंड I hope कि आपको मेरी वीडियो पसंद आए। अगर आप लोग को मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो फिर आप प्लीज़ आप उसे लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करें। And keep watching.
So friends, मैं ये एक टॉल का पीस लिया मैंने पायदान बनाने के लिए और इसके ऊपर के लिए मैंने स्ट्रैप्स के लिए मैं दो अलग अलग सलवार का यूज़ करूँगी। और जैसे कि अभी तो देख सकते हैं मैंने दो अलग अलग सलवार के यूज़ कर रही हूँ इसके अंदर। और इन पीसेस को मैंने तीन तीन इंच पे मैंने इसको कट किया है। और अब इसके बाद हमें इसे फ़ोल्ड करना है, तो इसे फ़ोल्ड करके हम उल्टी साइड से फ़ोल्ड करेंगे इस तरीके से और इस पर हम सिलाई लगा देंगे और सब में इसी तरीके से सिलाई लगा देनी है। ये सिलाई लगा कुछ इस तरीके से ये आ गए। और अब इसके बाद हमें इसे टॉवल पे लगाना है। तो टॉवल पे जो लगाएंगे वो ऊपर की साइड से लगाएंगे और ये सारे इसी तरीके से आएंगे। जैसे कि इस तरफ करना है वैसे ही हम दूसरी साइड पे भी इसी तरीके से लगाने हैं दूसरे कलर के, इसी तरीके से सीधी लाइन में। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने इसको अब लगा दिए, इस तरीके से आ गए और दूसरी साइड के भी ऐसे आ गए। और अब इसके बाद हम इसे इधर बीच में से हम इसे लेके जाएंगे, जैसा कि चटाई में करते हैं वैसे इसी तरीके से हम इसमें भी करेंगे। ये एक ऊपर एक नीचे करके इस तरीके से ये करना है। ये पूरी लाइन को इसी तरीके से फिल करना है। आप लोग को ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ आप उसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। जैसे कि आप इधर देख सकते हैं कि मेरी पहली लाइन कंप्लीट हो चुकी है। तो जैसे बीच बीच में जैसे सिलाइयाँ थोड़ी सी ऊपर आ गई हैं तो फिर उसको अंदर को कर के फिर इसी तरीके से कर देना है। पूरी लाइन इसी तरीके से फिल हो जानी है हमारी। सो मैंने इसको अब कंप्लीट कर दिया है। और साइड के लिए मैंने ये सुई धागे की मदद से मैंने ये टाका लगा दिया ताकि अच्छी तरीके से वो टाइट होके वो बंध जाए उसके अंदर। और अब इसके ऊपर मैं ये साइड में मैं पट्टी जॉइन करूँगी। सो मेरी पट्टी जॉइन करने के बाद ये पूरी कंप्लीट हो चुकी है पायदान। और ये पीछे के लिए मैंने ये एक अलग से मैंने एक शर्ट का कपड़ा यूज़ किया है क्योंकि ये थोड़ा सा हल्का था इसलिए मैंने इसके लिए यूज़ किया है। ये थोड़ा सा स्लिप भी हो रहा था तो इसलिए मैंने इसको यूज़ करके ये डबल मैंने इसमें लगाया है। और अगर आपका भी ऐसा हो तो आप भी लगा सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। और ये काफ़ी अच्छी से इसकी फिनिशिंग आ गई है पूरी तरीके से। और ये साइड से पट्टी इसकी तैयार हो चुकी है और ये देखने में भी बहुत अच्छा सुंदर लग रहा है।
मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ आप उसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thanks for watching my video.